आखिर कैसे हुई है दो ट्रेनों में टक्कर, ये आपको हम बताने जा रहे हैं। और ये आंध्र प्रदेश के Vizianagaram में जो Train हादसा हुआ है कल आ, शाम करीब सात बजे, उसमें अब तक रेलवे की तरफ से खबर आ रही है कि ग्यारह लोगों की मौत हुई है, जबकि लोकल अथॉरिटीज़ कह रही हैं कि तेरह लोगों की मौत हुई है। पचास के आसपास मुसाफिर घायल बताए जा रहे हैं। और ये दो ट्रेनें थी, दो पैसेंजर ट्रेनें थी जिनमें जिनको पीछे से एक दूसरी ट्रेन ने हिट किया है। और ये जगह जो है Vizianagaram के आसपास की जो जगह है जहाँ पे विशाखापट्टनम से पलासा जा रही ट्रेन आगे थी और पीछे उसके पीछे थी Vizianagaram से जो रायगढ़ा ट्रेन जा रही है। और सिग्नल ओवरशूट की वजह से ये पूरा हादसा हुआ है, जिसमें दो बोगी ड्रेल हो गए और कई लोगों के जख्मी होने की खबर आई है। इसमें जो सिग्नल ओवरशूट है, अगर उसको हम आपको समझाएं तो दरअसल आगे जो ट्रेन थी विशाखापट्टनम से जो पलासा जाने वाली ट्रेन थी वो आगे थी। एक रेड सिग्नल पे दो मिनट रुकने के बाद वो रेड सिग्नल क्रॉस करती है और पीछे से जो विशाखापट्टनम रायगढ़ा पैसेंजर है वो सिग्नल को, जो रेड सिग्नल था उसको ओवरशूट किया, यानी उस सिग्नल को क्रॉस करके पीछे से उसमें टक्कर मार दी और उसके बाद दो बोगी ड्रेल हो गई। और यहाँ पर अगर आपको बताएं कि जहाँ पे यह हादसा हुआ है, वाकया हुआ है, वहाँ पे दरअसल तीन लाइन है, अप लाइन, डाउन लाइन और मिडिल लाइन। जो डाउन लाइन है उस वो डाउन लाइन उसमें ट्रेन जो चलती है विशाखापट्टनम से भुवनेश्वर की तरफ चलती है। जो अप लाइन है वो भुवनेश्वर से विशाखापट्टनम की ट्रेन उसमें जाती है। और जो मिडिल लाइन है जिस पे ये पूरा वाकया हुआ है उसमें दोनों तरफ से ट्रेन आ जा सकती है, लेकिन ये टक्कर दरअसल आगे जा रही एक ट्रेन को आ, सिग्नल आ, आ, को ना देखने की वजह से आ, जो विशाखापट्टनम रायगढ़ा ट्रेन है उसने उसमें टक्कर मार दी, यानी यानी ये टक्कर मिडिल लाइन वाले आ, उस ट्रैक पे हुआ है। और यहाँ पर आ, ये भी रेलवे की तरफ से पुष्टि हुई है कि जो ड्राइवर हैं विशाखापट्टनम रायगढ़ा पैसेंजर ट्रेन के, आ, जिनकी गलती से ये पूरा मान मानवीय भूल की वजह से और उनकी गलती की वजह से ये जो, जो पूरा हादसा हुआ है उसमें उस लोको पायलट की मौत हो गई है, जो पीछे वाली ट्रेन जिसने टक्कर मारा और जिसमें सिग्नल ओवरशूट करने का जिस पे मामला है, और वो ट्रेन है विशाखापट्टनम से रायगढ़ा। और यहाँ पर ये भी आपको बताएं कि रात भर यहाँ पर रेलवे में, रेल भवन में, दिल्ली के रेल भवन में, रेलवे मुख्यालय में एक वॉर रूम है, जिसमें हमने देखा था कि उड़ीसा में जब ट्रेन हादसा हुआ था तो वहीं से मॉनिटरिंग की गई थी, देखा गया था कि रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशन कैसे चल रहा है। और कल देर रात भी यहाँ पर रेल मंत्री Ashwini Vaishnaw उस वॉर रूम में मौजूद थे, जहाँ पे स्क्रीन लगी हुई है, बड़ी बड़ी स्क्रीन, और उससे मॉनिटरिंग देख रहे थे कि किस तरीके से रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशन को अंजाम दिया जा रहा है। साथ में उन्होंने एक ट्वीट भी किया और ट्वीट में ये जानकारी दी कि जो मरने मृतक के परिवार हैं उनको मुआवजे की बात हो, या जो सीरियसली इंजर्ड हों उनको मुआवजे की बात हो, या फिर जो मामूली रूप से घायल हैं उनको मुआवजा देने का जो ऐलान है, एक्स ग्रेशिया अमाउंट जिसको कहा जाता है, उस ऐलान की भी घोषणा उन्होंने ट्विटर के अपने हैंडल से किया है। और रेलवे के अधिकारी ये बता रहे हैं कि ये ज़मीन पर मुआवजा देने की प्रक्रिया जो है वो शुरू हो गई है। जो जो मुसाफिर के रिश्तेदार हैं उनको ये मुआवजा जो है वो दिया जा रहा है। साथ में रेलवे ये भी कह रहा है कि अभी फ़िलहाल हमें ये लग रहा है कि सिग्नल ओवरशूट की वजह से ही पूरा मामला हुआ है, लेकिन एक जांच कमेटी भी बिठाई जाएगी और डिटेल देखा जाएगा कि आखिर ड्राइवर ने किस वजह से सिग्नल को नहीं समझा, नहीं माना और सिग्नल जो है वो क्रॉस कर गया, यानी ओवरशूट कर गया और उसके बाद ये Train वाकया जो है वो सामने में निकल कर आया है। यहाँ पर यह भी रेलवे के अधिकारी की तरफ से ये चर्चा बात आ रही है कि करीब 50 मुसाफिर जो घायल हुए हैं उसमें 80% मुसाफिर ऐसे हैं जिनको बहुत मामूली चोट लगा है और 20% में ग्रीवियस इंजरी की बात है जिनको आसपास के अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। तो कुल मिलाकर ये जो हादसा है वो सिग्नल ओवरशूट की वजह से हुआ और जो ड्राइवर है विशाखापट्टनम से रायगढ़ा का लोको पायलट जिसकी मौत भी हो गई, उसकी गलती की वजह से दूसरी Train जो विशाखापट्टनम से पलासा जा रही थी उस Train में पीछे से टक्कर लग गई, दो बॉगी डिरेल हुई। तो, तो रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशन का काम चल रहा है, कई ट्रेनें कैंसिल हुई हैं, डाइवर्ट भी हुआ है, लेकिन रेलवे की तरफ से ये सूचना दी गई है कि आज शाम तक ये ट्रैक जो है वो दुरुस्त कर लिया जाएगा और उस पर फिर से उसी तरीके से ट्रेनों की आवाजाही बरकरार हो पाएगी। नई दिल्ली से परिमल कुमार, NDTV India.